दोस्तों हम लोग वीडियो में आगे बढ़े और मैं आपको लोन का पूरा प्रोसेस बताऊं उससे पहले आप यहां पे देख सकते हैं दोस्तों ये लोन हमको मिला है Bank Of Baroda की मदद से। दोस्तों आप Bank Of Baroda से इजीली घर बैठे लोन ले सकते हैं। अभी मुझे पता है आप लोग के माइंड में काफी सारे सवाल आ रहे होंगे, तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगा कैसे आपको Bank Of Baroda के अंदर लोन अप्लाई करना है। आप अगर Bank Of Baroda के अंदर लोन अप्लाई कर रहे हैं और आप चाह रहे हैं भाई आपको इजिली लोन मिल जाए, Bank Of Baroda यहाँ पे कहता है कि अगर आपका Bank Of Baroda के अंदर अकाउंट है और आपके अकाउंट के साथ एक मोबाइल नंबर लिंक है और आपके आधार कार्ड के साथ सेम मोबाइल नंबर लिंक है तो आपको इजीली लोन मिल जाएगा। इनका लोन देने का प्रोसेस काफी ज्यादा फास्ट है और आपका लोन यहाँ से अप्रूव हो जाता है तो पांच से दस मिनट के अंदर पैसा आपके अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। अभी आप में से काफी सारे लोग सोच रहे होंगे भाई Bank Of Baroda से कौन कौन लोन ले सकता है। तो देखिए अगर आप एक सैलरी पर्सन से तो भी आपको Bank Of Baroda से लोन मिल जाएगा और अगर आप एक सेल्फ एम्प्लॉय से तो भी आपको Bank Of Baroda से लोन मिल जाएगा। अभी मुझे पता है कि आप लोग के माइंड में एक सवाल और आ रहा होगा कि भाई हम यहाँ से कितना लोन ले सकते हैं। तो देखिए आप Bank Of Baroda से ऐसे तो लाखों रुपए का लोन ले सकते हैं, बट Bank Of Baroda अभी के टाइम में यहाँ पे क्लेम करता है कि भाई आप पचास हजार रुपए से लेके पांच लाख रुपए तक का प्री अप्रूव्ड लोन ले सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते और देख लेते हैं आप Bank Of Baroda के अंदर लोन कैसे अप्लाई करेंगे।
तो दोस्तों अभी आप देख सकते हैं हम लोग Bank Of Baroda की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं। क्या क्या दोस्तों यहाँ पे डॉक्यूमेंट लगेंगे वो सभी आपको यहाँ पे शो करेगा। यहाँ पे देखिए प्री अप्रूव्ड personal loan भी मिलता है और आप डिजिटल तरीके से भी यहाँ पे ले सकते हैं। तो यहाँ पे लोन से रिलेटेड सभी जानकारी दी गई है। आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना है, सारी डिटेल्स पढ़ लेनी है। इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, आप इसी पेज के ऊपर रीडायरेक्ट कर दिए जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए आपको सभी डिटेल्स मिलेगी। अगर आप लोन लेना चाह रहे हैं तो यहाँ पे देखिए प्रोसीड का ऑप्शन है, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर भरेंगे। जो भी मोबाइल नंबर आप देंगे उसके ऊपर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे भरेंगे, then submit के ऊपर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे दोस्तों मेरे नंबर के ऊपर एक ओटीपी आ चुका है, ओटीपी हमने डाल दिया। Then यहाँ पे सबमिट ओटीपी का ऑप्शन आएगा, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस शो करेगा। अगर आपका Bank Of Baroda में पहले से अकाउंट है तो यहाँ पे यस करेंगे, नहीं है तो आप नो के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए आधार वर्चुअल आईडी आएगा, तो यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर या वर्चुअल आईडी डालना है, ये आपके आधार कार्ड के ऊपर आपको मिल जाएगी। यहाँ पे आप एक चेक बॉक्स लगाएंगे, यहाँ पे एक ऑप्शन है सबमिट ओटीपी, आप इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे ही दोस्तों आप ओटीपी सबमिट करेंगे तो आपके लिए कोई लोन ऑफर रहेगा वो यहाँ पे आपको ये शो कर देगा। तो अभी आप दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं हमारे लिए एक प्री अप्रूव्ड personal loan आ चुका है। अगर आप Bank Of Baroda के कस्टमर है तो ज़्यादा चांसेस रहेगा कि आपको लोन मिल जाएगा, क्योंकि दोस्तों Bank Of Baroda के अंदर आप जितना लेन देन करते हैं उस हिसाब से आपको ऑफर दिया जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा ये लोन का अप्रूवल है।
अमाउंट आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो कम से कम हम यहाँ पे इतना लोन ले सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा हम यहाँ पे इतना लोन ले सकते हैं। यहाँ पे देखिए आपका नीचे टाइम ड्यूरेशन रहेगा, तो कम से कम हम अठारह महीने के लिए लोन ले सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे छत्तीस महीने के लिए आप लोन ले सकते हैं। यहाँ पे देखिए पर्पस ऑफ लोन, तो यहाँ पे आपको बताना होगा आप लोन क्यों लेना चाहते हैं। Then यहाँ पे I do want credit life insurance, तो यहाँ पे अगर आप लाइफ इंश्योरेंस लेना चाहते हैं तो आप यस के ऊपर क्लिक करेंगे, आप नहीं लेना चाहते तो आप यहाँ पे नो के ऊपर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट है। तो दोस्तों अगर आप सरकारी बैंक से पर्सनल लोन लेंगे तो आपको कम से कम रेट ऑफ इंटरेस्ट के ऊपर आपको लोन मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारा प्रोसेसिंग फी है, यहाँ पे ये स्टाम्प ड्यूटी है और इस लोन के ऊपर जो भी जीएसटी रहेगा वो शो कर रहा है। यहाँ पे देखिए कितना मंथली हमारा ईएमआई आएगा वो शो करेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं नेट लोन अमाउंट, तो हमारे बैंक अकाउंट के अंदर कितना पैसा आएगा ये सभी चार्जेस कटने के बाद वो शो करेगा। और आप इस लोन को अपने बैंक अकाउंट में लेना चाह रहे हैं तो यहाँ पे देखिए कुछ चेकबुक है, आप इनके ऊपर चेकबुक लगाएंगे। नीचे एक ऑप्शन से प्रोसीड, आप प्रोसीड के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए Bank Of Baroda का एक ही एग्रीमेंट आ जाएगा, तो आपको इसको वैलिडेट करना होगा। वैलिडेट करने के लिए आप यहाँ पे पेज को नीचे स्क्रॉल करेंगे। जैसे ही आप नीचे स्क्रॉल करेंगे आपको इसको पूरा पढ़ लेना है। Then यहाँ पे आपको सभी के ऊपर चेकबॉक्स लगा देना है। कंटिन्यू ई साइन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू ई साइन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए इसका आपको प्रीव्यू दिखाएगा, आप इसको अच्छे से पढ़ेंगे, आपको पूरा नीचे स्क्रॉल कर देना है। Then यहाँ पे I agree के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप I agree के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन है नेक्स्ट का, आप नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे आप एक चेक बॉक्स लगाएंगे। अभी आपको यहाँ पे ई साइन करना होगा। यहाँ पे आप ई साइन के अंदर कौन सा तरीका यूज करना चाह रहे हैं, मैं यहाँ पे रिकमेंड करूंगा आप ओटीपी बेस ई साइन यहाँ पे करेंगे तो आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यानी यहाँ पे एक ऑप्शन है ई साइन, आप ई साइन के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप ई साइन के ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा। यहाँ पे आप एक चेक बॉक्स लगाएंगे। यहाँ पे आप अपना आधार नंबर या वर्चुअल आईडी भरेंगे। सेंड ओटीपी के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप सेंड ओटीपी के ऊपर क्लिक करेंगे आपके नंबर पे एक ओटीपी आएगा। Then आपके सामने ई कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे इनका ओपन हो जाएगा। आप इसको नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे आपको एक बटन मिल जाएगा कंटिन्यू, आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके का मैसेज यहाँ पे शो कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं फाइनली हमारे बैंक अकाउंट के अंदर पैसा आ चुका है। आप यहाँ पे होम के ऊपर क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों आशा करता हूँ जानकारी आपको काफी अच्छी लगी होगी, आपको इजीली समझ आया होगा कि घर बैठे Bank Of Baroda के अंदर लोन कैसे अप्लाई किया जाता है, साथ के साथ उस पैसे को कैसे अपने बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफर किया जाता है। चलिए दोस्तों मिलते हैं और किसी नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। चलिए धन्यवाद।